Hello Dosto, मेरा नाम है चेतन और आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल chetan Narrates पर। और आज हम the dungeon Smuggler के एपिसोड नंबर 8 को एक्सप्लेन करेंगे। तो चलो जल्दी से एपिसोड के एक्सप्लेनेशन को शुरू करते हैं। एपिसोड के शुरुआत में डोग्यून अपने चेस्ट पर डैगर को स्टेप कर कर कहता है कि चाहे कुछ भी हो जाए मैं तुम्हें यहीं पर ही मार कर रहूँगा। उसके बाद हमें स्टोर के फिफ्थ फ्लोर को दिखाया जाता है जहाँ पर सायरोम पहुँच चुकी थी, जहाँ पर वो जाकर अपने स्टूडेंट आईडी को कंफर्म करती है और उसे यहाँ पर कॉइन मिल जाता है। और अब जबकि उसे कॉइन मिल गया है वो यहाँ से निकलने के बारे में सोचती है, पर तभी उसके मन में जारियों का ख्याल आता है जो कि नीचे लड़ाई कर रहा है। पर वह सोच रही थी कि जारियों ने ही उसे कहा था अगर वो चली भी जाए तब भी उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा क्योंकि वह कुछ भी एड ऑन नहीं करेगी। और वह खुद यही सोचने की कोशिश कर रही थी ताकि वो यहाँ से निकल सके। पर वो ये भी सोचते हैं कि जारियों कभी भी नहीं लड़ता अगर उसके पास ऐसे निकलने का कोई रास्ता ना होता। इतने में सीन फोकस करता है पास्ट में, जब डोग्यून स्कूल में एक लड़के को मार रहा था जो कि उसे काफ़ी जो कि उसे माफ़ी मांग रहा था और कह रहा था कि मुझे माफ़ कर दो, मैं दोबारा कभी ऐसा नहीं करूँगा। एक्चुअली डोग्यून एक जीनियस था, तब से ही उसे पता था कि सब कुछ बहुत ही ईजी है। उसके पास हाई टैलेंट थी, हमेशा ही हर एग्जाम में उसे हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलते थे और उसे एडल्ट से रिकॉग्निशन भी मिलती थी और अपने क्लासमेट्स के ऊपर उसका एक डोमिनेशन भी बना रहता था। सभी उसे किसी बड़े आदमी की तरह रेस्पेक्ट करते थे। पर तभी बस एक ही चीज़ से जो कि वो अचीव नहीं कर पाया, उसे वॉरियर हाई स्कूल के टेस्ट में रिजेक्ट कर दिया गया। Actually warrior high school according to Dogyun बस पैसे एंड कनेक्शन की चीज़ है, वो हमेशा पैसे को ही टैलेंट के ऊपर रखते हैं। इसलिए उसने जाकर गैंग्योन हाई स्कूल में जाकर एडमिशन ले ली और अगर सब कुछ टैलेंट एंड स्किल पर बेस्ड होगा तो वो कभी हार नहीं सकता। Compare to majority of average kids वो हमेशा ही टॉप पर रहता था, जैसे कि वो के सिलेक्टेड जीनियस है। ऐसे करते हुए उसने अपना ग्रेजुएशन पूरा किया और वो हर बार ही टॉप करता था और इस बार भी वो बहुत ही बड़े मार्जिन से फर्स्ट आया है और सभी बच्चों के बीच में डोग्यून की एक और ही इमेज बन गई थी। और फिर ग्रेजुएशन सेरेमनी के बाद उसे एक टीचर आकर कॉन्ग्रेचुलेट करते हैं और कहते हैं कि वो आगे जाकर एक ग्रेट एडवेंचरर बनेगा, पर उसे एक बात हमेशा ध्यान में रखनी चाहिए कि उसे कभी घमंड करनी नहीं चाहिए और हमेशा सीखती रहनी चाहिए। पर डोग्यून मन ही मन सोच रहा होता है कि उसके जो ये टीचर है वो पहले एडवेंचरर थे जो कि बहुत जल्दी रिटायरमेंट ले ली और अब वो यहाँ पर एक टीचर बनकर पढ़ा रहे हैं। और वो मन ही मन कह रहा होता है कि वो एक दिन ऐसे जगह पर पहुँच जाएगा जहाँ पर उसके टीचर जैसे नॉर्मल लोग जाने के बारे में सोच भी नहीं सकते। उसके बाद हमें एक डंजन के सीन को दिखाया जाता है जहाँ पर डोग्यून डर के मारे नीचे पड़ा हुआ था और थर थर कांप रहा था। उसके सामने जो मॉन्स्टर है उसने उसके पूरे पार्टी को मार दिया है और वहाँ पर एक दूसरा एडवेंचर आकर उस मॉन्स्टर को मार देता है।
वो एडवेंचरर डोग्यून को कहता है कि मैं यहाँ पर इसलिए भाग कर आया क्योंकि तुम कह रहे थे कि यहाँ पर एक डेंजरस सिचुएशन क्रिएट हो गई है, पर क्या यह बस यही था? और वो जिस तरह डोग्यून को देख रहा था, यह स्टेट डोग्यून भी सबको दिया करता था, सबको नीचा देखता था। तभी उसे समझ में आया कि उसके टीचर ने कहा था कि वो एक ग्रेट एडवेंचरर बनेगा, पर वो एडवाइस नहीं थी बल्कि कंफर्ट वर्ड्स थे ताकि वो खुश हो सके। पर अब उसे समझ में आ रहा है कि वो चूजन वन नहीं है, वो बस उन लोगों में से एक है जो कि एवरेज लोगों से बस थोड़ा सा ही बेटर होते हैं, जो कि एवरेज लोगों के आंखों में बहुत ही ज़्यादा होते हैं पर असल में नहीं होते। पर अभी प्रेजेंट में डोग्यून जो कि अभी उसके इक्विपमेंट के बस में आ चुका है, वो कहता है कि यह जैकेट पूरा का पूरा एक लाइव वैम्पायर से बना हुआ है। आगे वो इक्विपमेंट कहता है कि डोग्यून ने उसे अलाउ किया है। उसने कहा है कि उसका जो इविल इक्विपमेंट है वो उसके दिल में जितना भी खून बह रहा है वो उसे पूरा ले सकता है और इसके बदले उसे बस जारियों को मारना होगा। जारियों सुनकर कहता है क्या तुम श्योर हो? मुझे पता नहीं पर ये काफ़ी ज़्यादा डेंजरियस साउंड कर रहा है। तभी ईविल बड़ी तेज़ी से आगे बढ़ता है और हमला करने लगता है, जिससे कि पहले जो जारियोंग डॉज कर पा रहा था अभी इन्हें डॉज कर पाने में उसके हालत ही खराब हो रही है। वो बस किसी तरह इन्हें ब्लॉक करके खुद बच पाया है। फिर वो ईविल कहता है कि तुमने तो इसे किसी तरह ब्लॉक कर दिया, तुम्हारे टैलेंट तो बहुत ही ग्रेट है, तुम्हारी रिएक्शन स्पीड भी बहुत ही अच्छी है, तो आखिर तुम एक स्मगलर क्यों बने? ये सुनकर जारियोंग कहता है कि आखिर तुम अचानक मेरी तारीफ क्यों कर रहे हो, आखिर तुम्हारे से क्या क्या आखिर मैं कौन हूँ और क्या करता हूँ? तो ईविल कहता है कि अच्छा ऐसा क्या, चलो जो भी है तुम्हारा शुक्रिया, तुम्हारी वजह से मैं एक टैलेंटेड पर्सन को ख़त्म कर पा रहा हूँ। जारियोंग तभी आगे बढ़ने लगता है हमला करने को, जिसकी एचपी अभी सेवेंटी परसेंट के आसपास बची हुई है। जारियोंग सोच रहा था कि चलो मेरी बॉडी तो अभी के लिए मूव कर पा रही बिना किसी प्रॉब्लम के। यह देखकर ईविल बड़ा एक्साइटेड हो गया था और वो कह रहा था कि बहुत अच्छा, मुझे अपनी पावर दिखाओ। जारियोंग यहाँ पर सोच रहा होता है कि वो ईविल इस पावर को हमेशा ही मेंटेन नहीं कर सकता। अगर वो डॉग्यून के ब्लड को एज ए फ्यूल यूज़ कर रहा है तो वो डेफिनेटली अपने लिमिट पर कभी ना कभी तो पहुंच ही जाएगा। अगर मैं उसे जाल में फंसा कर बहुत ज़्यादा ब्लड कंज्यूम करवा देता हूँ तो फिर उसके बाद मैं नीडल का यूज़ कर सकता हूँ। यहाँ पर वो ईविल कह रहा था कि मुझे ऑलरेडी पता है कि तुम क्या करना चाहते हो, और वो ये कहकर जारियों के ऊपर हमला कर देता है। पर तभी वहाँ पर एक बहुत ही बड़ा धमाका होता है और जब जारियोंग पीछे मुड़कर देखता है, वो देखता है कि सायरोम ने पीछे से आकर हमला किया था। यह देखकर जारियोंग खुश भी हुआ था और कहता है कि तुम सच में मेरी बात नहीं सुनती। और इस ब्लास्ट के बाद ईविल का काम खत्म हो गया था और इसी का फायदा उठाते हुए जारियोंग डोग्यून के ऊपर एक बहुत ही बड़ा हमला करता है। उसके बाद एक सीन कट होता है जब हम देखते हैं कि डोग्यून की हालत खराब होकर वो नीचे पड़ा हुआ था।
सायरोम पूछती है कि क्या वो मर गया है। जारियोंग फोटो खींचते हुए कहता है कि वो ऐसे किसी हमले से नहीं मर सकता, तो उसके बारे में चिंता करना बंद करो और वो तुम्हारे ऊपर बदला लेने की भी कोशिश नहीं करेगा, क्योंकि अगर वो ऐसा करता है तो उसका कैरियर, उसकी इमेज सब कुछ खत्म हो जाएगी। मैं श्योर हूँ कि यह काफ़ी होगा। तो सायरोम पूछती है कि काफ़ी होगा मतलब? तो जारियोंग कहता है कि क्या तुम ऑलरेडी भूल गई हो, मैंने पहले तुम्हारी जान बचाई थी तो तुम्हारा मेरे ऊपर एक कर्ज था। टेक्निकली मैंने दो बार तुम्हारी जान बचाई है, पहली बार बचाया था शुरुआत में और दूसरी बार बचाया जब तुमने मुझे फॉलो करना शुरू किया, और अब जबकि तुमने भी मेरी मदद कर दी है तो हम इसे हिसाब बराबर कह सकते हैं। और वो ये कहकर जाने लगता है। तो सायरोम पीछे से चिल्लाती है कि क्या तुम्हें thanks कहने में कोई प्रॉब्लम होती है। दोनों फिर मॉल को पूरे अच्छे से चेक करने लगते हैं और उन्हें एक पीले कलर की चमकती हुई कोई चीज़ देखने लगती है जिसमें से एक बहुत ही मीठी खुशबू आ रही थी। दोनों फिर उसी तरफ ही जाने लगते हैं जहां पर उन्हें एक आदमी बॉक्स लेकर इंजर्ड पड़ा हुआ मिलता है। पर जब वो दोनों उसके पास जाते हैं वो देखते हैं कि यह आदमी मारा जा चुका है, जो देखकर सायरोम सरप्राइज हुई थी। जारियों कहता है कि आखिर तुम सरप्राइज क्यों हो रहे हो, क्या मैंने तुम्हें इसके बारे में नहीं कहा था? तुम ही तो मुझे फॉलो कर रही थी ताकि तुम कुछ स्पेशल देख पाओ। चलो इसको खोल कर देखते हैं। और उसे खोलते ही अंदर से एक ऐसी सेंट निकलती है जो कि उन दोनों ने पहले कभी एक्सपीरियंस नहीं करी थी। एक मीठी सी प्यारी सी खुशबू अंदर से आ रही थी। ये खुशबू ऐसी है जिसे कि तुम स्मेल करते ही तुम भूल जाओगे कि आखिर तुम क्या सोच रहे थे। जारियों कहता है कि अगर ये ऐसे एक्सपोज हो गया है शायद इसी वजह से सारे मॉन्स्टर्स इसकी ओर अट्रैक्ट हो रहे थे। जारियों सोच रहा था कि क्या इस बैग के अंदर भी रॉयल जेली है। फिर वो सायरोम को कहता है कि उसे लगता है उन्हें भी इमीडिएटली यहाँ से निकल जाना चाहिए, क्योंकि उसे ऐसी फीलिंग हो रही जैसे कि कोई चीज़ उनकी तरफ आ सकती है। इसलिए वो दोनों वहाँ से निकलने लगते हैं। पर जब वो दोनों फर्स्ट फ्लोर में पहुँचते हैं वो देखते हैं कि डोग्यून यहाँ से जा चुका था। फिर एंट्रेंस के बाहर से डोग्यून कहता है कि तुम दोनों बास्टर्ड्स बस इंतज़ार करो, मैंने तुम दोनों का ही चेहरा याद कर लिया है। मैं वो सब कुछ करूँगा जिससे कि मैं तुम्हें मार सकूँ, मैं तुम्हें रिग्रेट कर पाऊँगा आज तुमने जो कुछ भी किया है उसके लिए। और वह वहाँ से जैसे निकल कर जाने लगता है उसके ऊपर टाइटन ऐप हमला करके उसे खा लेता है, जो देखकर जारियोंग एंड सायरोम पूरे हैरान हो गए थे। जारियोंग कहता है कि चलो हम लोग पीछे के दरवाजे से निकलते हैं। उसके बाद दोनों पीछे के दरवाजे से निकलकर बहुत दूर आ जाते हैं। जारियोंग कहता है कि इतने दूर की जगह सेफ रहेगी और तुम्हारा टेस्ट का क्या? तो सायरोम कहती है कि उसके पास अभी एनफ टाइम बची हुई है। जारियोंग फिर हाथ मिलाने के लिए हाथ आगे बढ़ाता है और कहता है कि तो चलो फिर तुमसे मिलकर खुशी हुई, ऑल्दो यहाँ पर बहुत कुछ हो गया पर हम दोनों जिस वजह से यहाँ पर आए थे हमारा काम भी पूरा हो गया है। सायरोम फिर हाथ मिलाती है और जारियों कहता है कि याद रखना ये सब कुछ एक सीक्रेट है और तुम्हें मुझे पेमेंट भी करनी है और केयरफुल रहना अगर तुम मुझसे दोबारा मिलना नहीं चाहती। तो सायरोम पूछती है कि क्या हम दोनों दोबारा कभी नहीं मिल सकते, क्या कोई प्रॉब्लम होगी?
उसके बाद सीन कट होता है जायवान के ऊपर। तभी जारियोंग वापस आता है, जिसे देखकर जायवान कहता है तो तुम वापस आ गए, लगता है कि तुमने वहाँ पर बहुत ही मज़े करे हैं। पर जारियोंग कहता है कि इसके बारे में पूछो ही मत, चलो अब इसे देखो। जायवान फिर रॉयल जेली को निकाल कर देखने लगता है और कहता है कि चीज़ें बहुत ही इंसेन हो सकती थी अगर यह पब्लिक में रिलीज़ हो जाता, इससे तुम इजीली कई सारे बिल्डिंग खरीद सकते हो, पर तुमने बहुत ही अच्छा काम किया है, मैं तुम्हें पैसे कल ट्रांसफ़र कर दूंगा। पर वह जारियों को चुपचाप बैठा हुआ देखकर पूछता है कि जारियों क्या तुम ठीक हो? तो जारियों धीरे से हाँ कहता है। पर जायवान पूछता है कि क्या तुम उस एडवेंचरर के लिए परेशान हो जो कि तुमसे लड़ते हुए मारा गया? और ये एपिसोड यहाँ पर ही ख़त्म हो जाती है।